मैं लुटिया पुटिया जाऊंगा, तेरे इश्क में गोते खाऊंगा। ओ मन्नू मैं तो गया, तेरे दिल में टेंट लगाऊंगा, मैं पिंड ना वापस जाऊंगा। ओ मन्नू मैं तो गया। बंदा जीता था खुल के, तेरी गली में आया मुड़ के। चंगा बाला सी जी मैं लुट पुट गया, कि मैं तो लुट पुट लुट पुट लुट लुट पुट गया, लुट पुट गया, कि मैं तो लुट पुट लुट पुट लुट। जी पापा फिक्र नहीं करें, मैं घर पहुंच गई हूँ। मैं आपको कॉल करना भूल गई थी, दरअसल मेरी कार का टायर पंचर हो गया था, तो उस टेंशन टेंशन में मैं आपको कॉल करना ही भूल गई थी। चले फिर बाद में बात होती है, मैं फ़ोन रखती हूँ। देखूँ तो अंदर जाके क्या हाल किया उसने मेरे घर का, बाहर से तो ठीक ठाक लग रहा है। जी जी पापा मैं आ गई हूँ, अब आपको फिक्र करने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप बिजनेस को देखिए, टेंशन बिल्कुल मत लीजिए, अपना बीपी बिल्कुल हाई मत कीजिएगा पापा। Okay bye. यार ये एस आर के की मूवी का नया सॉन्ग आया है, जब से ये सॉन्ग आया ना, सॉन्ग के चक्कर में पागल हो गई हूँ। इस सॉन्ग के चक्कर में पापा को कॉल करना ही भूल गई, मुझे याद ही नहीं रहा कि मुझे पापा को कॉल करके बताना था कि मैं पहुँच गई हूँ। जब मैं वापस जाऊँगी ना, मुझे ये मूवी ज़रूर देखनी है, सुना है बहुत हिट हुई है। पर मुझे केयर टेकर नज़र क्यों नहीं है? रज्जो कहाँ हो तुम रज्जो? देखो ऐसे घर को संभाला हुआ है। पापा सही कहते हैं, ये छोटे लोग ना ऐसे होते हैं, इन्हें तो अपना घर छोड़ना ही नहीं चाहिए। कहाँ है ये? इसके चक्कर में मुझे यहाँ आना पड़ा। अच्छा खासा अब्रॉड में थी, बिजनेस को संभाल रही थी, पर पापा को फिक्र लगी हुई थी कि जाओ जाके घर को देखो, इस चक्कर में मुझे आना पड़ा। रज्जो मुझे एक कप ब्लैक कॉफ़ी ला के दो, मैं बहुत ज़्यादा थक गई हूँ। जी मैडम लेके आती हूँ। शुक्र है इसकी आवाज़ तो आई। बहुत ज़्यादा टायर्ड हो गई, थक गई हूँ। वो तो अच्छा हुआ मैंने गाना लगा लिया। गाना सुनते सुनते मुझे सफ़र का पता ही नहीं चला, वरना मैं सोची थी लंबा सफ़र मैं अकेले कैसे तय करूँगी। पूरे घर में कितनी डस्ट हो रही है, कितनी मिट्टी हो रही है, लगता है मेरे घर का ख्याल ही नहीं करती। बस जल्दी से कॉफ़ी पी लूँ फिर जाके फ्रेश अप हो जाऊँ। कॉफ़ी तो अच्छी बनाई है इसने, पाँच सालों के बाद मेरा यहाँ आना हुआ है। बस कॉफ़ी पी लूँ फिर जाके लेटूंगी, बहुत थक गई हूँ। अभी तक मैंने अपना बेडरूम में नहीं देखा, इस घर का सबसे फेवरेट कमरा था मेरा बेडरूम। जब भी मैं अपने इस घर में आती हूँ बस मुझे आने के माँ की बहुत याद आती है। माँ मेरी इस घर में कितनी अच्छी अच्छी मेमोरीज हैं, काश माँ कभी जाती ही नहीं तो आज माँ मेरे साथ होती। माँ I miss you माँ। जब से माँ मुझे छोड़ के गई, पापा ने मुझे संभाला, माँ की कभी कमी महसूस नहीं होने दी। ये बेडरूम इतना खाली खाली क्यों लग रहा है? मैंने अपना बेडरूम कितना अच्छा डेकोरेट किया था। मेरे सारे महंगे शोपीस कहाँ हैं? रज्जो ने कहाँ गायब कर दिए? देखा सही कहते हैं छोटे लोगों पे घर छोड़ना ही नहीं चाहिए, पीछे से चोरियां शुरू कर देते हैं ये लोग। अभी बुलाती हूँ रज्जो से, ऐसे पूछती हूँ कहाँ गए मेरे महंगे सारे शोपीस? रज्जो कहाँ हो तुम? मेरे रूम को कितना वीराना कर दिया, कितना खाली खाली कर दिया। रज्जो मेरे सारे महंगे शोपीस कहाँ हैं जो यहाँ डेकोरेट थे? मैम मुझे नहीं पता। झूठ मत बोलो मेरे सामने, मैं जानती हूँ तुमने ही गायब किए। तुम जानते हो मैंने फ्रांस से मंगवाए थे, लंदन से मंगवाए थे, अमेरिका से मंगवाए थे। अभी जाऊँ यहाँ से, मुझे सोना है, कितनी थक गई हूँ मैं।
रज्जो को मैंने कहा था एसी कम टेम्परेचर पे खोलना है, तो तेज खोल के चली गई। ऊपर से मेरा ब्लैंकेट भी नजर नहीं आ रहा, कहाँ है मेरा ब्लैंकेट? रज्जो को मैंने कहा था मेरी सारी चीजें मेंटेन करके रखना, ऐसे मेंटेन करते हैं घर की चीजें। कहाँ है ये ब्लैंकेट? कितनी सर्दी लग रही है मुझे। रज्जो कहाँ हो तुम? आके मुझे ब्लैंकेट ओढ़ाओ, मुझे बहुत सर्दी लग रही है। इस ब्लैंकेट से कितनी बदबू आ रही है, कितनी बैड स्मेल आ रही है। ऐसा लगता है मेरा ब्लैंकेट कोई पीछे से यूज करता है, यही होगी। मुझे तो ऐसा लग रहा है मेरे पूरे घर में ये आके रहती है अपने हस्बैंड के साथ, अपने बच्चों के साथ, और पापा से झूठ बोलती है कि मैं अकेले घर को केयर टेकर करती हूँ। थोड़ी नींद पूरी कर लूँ, फिर इसी के अच्छे से क्लास लूंगी और पापा को बताऊंगी इसने आपके घर का क्या हाल किया हुआ है। आप ठीक कहते हैं, रज्जो को काम से निकालना पड़ेगा, इसको काम से फायर करना पड़ेगा, कोई और ढूंढूंगी मैं केयर टेकर जो मेरे घर का अच्छे से ख्याल कर सके। पापा तो मुझसे कई बार कह चुके हैं कि इस घर को सेल आउट कर दो, पर मेरा दिल नहीं मानता। इस घर में माँ की यादें हैं, इस घर में आती तो मुझे माँ का होने का एहसास होता है। मैं इस घर को कैसे सेल आउट कर दूँ? रज्जो कहाँ हो तुम? कब से कह रही हूँ मुझे भूख लग रही है, भूख लग रही है, सुनती क्यों नहीं हो? क्या हाल करके कर मेरे घर का? जी मैं बस आ रही हूँ। एक तो ये लड़की कभी पहली आवाज़ पे नहीं सुनती है, बस दूर से बोलती थी आ रही हूँ, आ रही हूँ। रज्जो कहाँ हो तुम? तुमने मेरे खाने का कोई इंतजाम नहीं किया, कहाँ हो? मुझे भूख लग रही है, मेरे पेट में चूहे दौड़ रहे हैं। जी मैं बस आई। रज्जो मैंने तुमसे कहा था कि जब मैं सो के उठूंगी तो मुझे गरम गरम खाना चाहिए, कहाँ है मेरा खाना? मैम मैं बना चुकी हूँ, तुमने मेरे घर का ये हाल किया हुआ है। पापा को कह के तुम्हें जॉब से फायर करवाऊंगी, मुझे तुम्हें घर पे रखना ही नहीं है। पापा ही बस देखते कि रज्जो अच्छा काम करती है। मैंने पापा को पहले ही कहा था कि रज्जो अपने काम से चोरी करती है। नहीं मामा ऐसा कुछ नहीं, प्लीज़ मुझे काम से फायर मत करिएगा, मेरे छोटे छोटे बच्चे हैं। घर का हाल देख के लग रहा है तो अपने हस्बैंड और बच्चों के साथ यहीं रहती हो, हमसे झूठ बोलती हो कि तुम अकेली रहती हो। नहीं मैम, मैं आपकी कसम खा सकती हूँ। मेरी कसम क्यों खाओगी भला तुम? मुझे अभी बहुत जीना है। और जो किचन खाली पड़ा हुआ है, मैंने तुमसे कहा था कि मेरे लिए खाना बनाओ, कहाँ है खाना? मैम मैं आपके लिए मार्केट से मंगवा दूंगी, सारा सामान खत्म हो गया है। तुम्हें पता है मुझे बाहर खाना बिल्कुल पसंद नहीं है। जब मैं तुमसे कह के सोई थी कि मेरे लिए खाना बना, तुमने खाना क्यों नहीं बनाया? मैम मैं दूसरे कामों में बिजी थी, देख के लगता तो नहीं है तुम कोई काम करती हो। खा खा के कितनी मोटी तगड़ी हो रही हो। जब पापा ने तुम्हें काम पे रखा था कितनी दुबली सी थी तुम, इसका मतलब तुम काम करती ही नहीं हो। पूरे महीने में एक दफ़ा काम कर लेती होगी, पता तो है यहाँ कोई है नहीं तुम्हें देखने वाला। आज मैंने घर पे छापा मारा तो फंस गई ना तुम। तुम जानती हो मैं अपना बिजनेस छोड़ के आई हूँ सिर्फ घर को देखने के लिए, क्यों मुझे पता है तुमने मेरे घर का क्या हाल किया हुआ है। पापा तो कह कह के थक गए मुझसे घर को सेल आउट कर दो, पर मैं नहीं कर सकती क्योंकि इस घर में मेरी माँ की यादें हैं। तुम मुझे बताओ तुम घर को संभाल सकती हो या नहीं, या मैं किसी और का इंतजाम करूँ? मैम मुझ पर आप ऐसा ब्लेम कैसे लगा सकती हैं? इस घर को मैंने हमेशा अपना घर माना है। रज्जो मैं तुम पे कोई ब्लेम नहीं लगा रही हूँ, जो मेरी आंखों को दिख रहा है बस वही बोल रही हूँ। और ये रोने धोने वाला ड्रामा ना मेरे सामने तो बिल्कुल मत करना, मैं तुम्हारे ड्रामे में नहीं आने वाली। इस घर में मेरी जान बसती है, जान। अगर तुम ख्याल कर सकते हो ठीक है, वरना चलती बनो। मैम मैं आपसे झूठ नहीं बोलूंगी, मैंने इस घर का नमक खाया है, मैं रोज़ घर की सफाई करती हूँ। पता नहीं आपको ऐसा क्यों लग रहा है। आज मैं उठने में थोड़ी लेट हो गई थी, इस वजह से डस्टिंग रह गई। मैम आप मुझ पर ऐसे ब्लेम नहीं लगा सकती, और प्लीज़ मुझे इस जॉब से फायर मत करिएगा, मेरे छोटे छोटे बच्चे।
बच्चों की ज़िम्मेदारी मेरे ही कंधे में, बच्चों के पापा जब से गए हैं, पूरी ज़िम्मेदारी मेरे ऊपर आ गई है। रजत, तुम इमोशनली ड्रामा मेरे सामने बिल्कुल मत करना। मैं इन तुम्हारे इमोशनली ड्रामे में नहीं बहने वाली। पापा तुम्हारी बातों में आ जाते थे, पर मैं तुम्हारी बातों में बिल्कुल नहीं आऊँगी। खाना तुमने मेरे लिए बनाया नहीं। चलो मुझे गार्डन दिखाओ। ये तुमने मेरे गार्डन का क्या हाल कर दिया? मेरा गार्डन पूरा उजाड़ के रख दिया तुमने रज्जो। मैं तुम्हें खास कर कही गई थी कि मेरे गार्डन का खास ख्याल रखना, इसका एक एक फूल मेरी माँ ने अपने हाथ से लगाया था और तुमने पूरा उजाड़ के रख दिया। अब तुम्हें इसकी सजा मिलेगी। मैं गार्डन के लिए कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करूँगी। रज्जो, तुमने आज मेरा बहुत दिल दुखाया है, बहुत। मैडम, मेरी बात तो सुनिए, मैं गार्डन का बहुत ज़्यादा ख्याल रखती हूँ, पर गर्मी सर्दी आती है। मैंने कहा था तुमसे, स्पेशली बोल के गई थी कि मेरे गार्डन कुछ नहीं होना चाहिए। अब मैं पापा से कह दूँगी कि तुम्हें इस जॉब से फायर कर दे, तुम्हारे बच्चे मरते हैं तो मरे, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मैंने सोचा था इस घर में कुछ टाइम स्पेंड करूँगी, पर ये सब देख के मेरा दिल बहुत जल गया, अंदर से दुख रहा है मेरा दिल। अब मैं एक मिनट भी नहीं रुकी। पापा, मैं आपके पास आ रही हूँ, मुझे नहीं रहना यहाँ पे। माँ, मुझे माफ़ कर देना माँ। माँ, मैंने तुमसे प्रॉमिस किया था कि तुम्हारे गार्डन ख्याल अब से मैं रखूँगी। माँ, सारी गलती मेरी है, मुझे इन छोटे लोगों पे घर छोड़ के ही नहीं जाना चाहिए था। काश मैं रुक जाती। अब मुझे इस गार्डन को फिर से हरा भरा करना होगा। अब रिया को कॉल करती हूँ, उससे कहती हूँ किसी नए केयर टेकर का इंतजाम करे। रज्जू बिल्कुल अच्छी नहीं है, उसको सिर्फ अपने खाना पीना, अपने बच्चे, अपनी फैमिली का पड़ा हुआ है। मेरी माँ का क्या?
इस घर की एक एक ईंट मेरी माँ ने अपने हाथ से लगाई थी और मैंने सोचा था इस घर को मैं कभी सेल आउट नहीं करूँगी, इस घर का ख्याल रखूँगी। पापा रज्जो का कितना ख्याल करते थे, कोई भी ओकेशन है उसके लिए स्पेशल इसको पैसे भेजा करते, उसने मेरे घर का ये हाल किया हुआ है।
और मुझसे रो रो के रिक्वेस्ट करिए कि बाजी मुझे जॉब से फायर मत करिएगा। हाँ, मैं इसको देखूंगी अपनी माँ की खुशियों को। इसके बच्चे भूखे मरते तो मरे मेरी बला से। पापा से आज ही कहूंगी कि मैंने इसको जॉब से फायर कर दिया। अच्छा हुआ पापा ने मुझे घर देखने को बोल दिया, वरना अगर मैं यहाँ नहीं आती तो ये घर और बर्बाद होता था। जो गार्डन में थोड़े बहुत माँ के हाथ के लगे हुए फूल हैं वो भी पूरे जल जाते। रज्जो शर्मिंदा होने के बजाय कि मुझसे माफ़ी मांगे और एटीट्यूड दिखा के अंदर चली गई। पता नहीं माँ ने रज्जो को क्यों रखा हुआ था कि बचपन से इसको मैंने पाला है, बड़ा किया है, हमारे सामने पैदा हुई है और इसने आज हमें ये सिला दिया है। अब मैं इस घर में एक मिनट भी नहीं रह सकती। अभी पहली फ्लाइट पकड़ के लंदन वापस जाऊंगी और देखती हूँ जल्द से जल्द मुझे कोई केयर टेकर मिल जाए। अभी रमेश को कॉल करके कहती हूँ कि घर के एक एक कोने में कैमरा लगाए ताकि मैं लंदन में बैठ के अपने घर को देख सकूँ और देख सकूँ कि केयर टेकर मेरे घर का ख्याल करती भी है या नहीं। हाँ, यही ठीक होगा। मुझे पहले अकल क्यों नहीं आई? कैमरा तो पहले भी लगवा सकती थी। शायद मैं काम में इतना बिजी हो गई थी कि मैंने घर पे तवज्जो ही नहीं दी। चलो वो कहावत है ना कि देर आए वह दुरुस्त आए। अगर मुझे अभी भी अकल नहीं आती तो मैं और ज़्यादा पछताती। मेरे प्यारे प्यारे व्यूवर्स, अगर आपको मेरी आज की ये स्टोरी अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और हाँ, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। तो अभी जाइए जाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, मुझे ढेर सारा प्यार दीजिए, मुझे support कीजिए। Thank you.